इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्ताईन। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। दोस्तों welcome to the knowledge channel. ये यूट्यूब चैनल है जिसका नाम the knowledge है। तो आज मैं आप लोगों के लिए स्पेशली लेकर आया हूँ M S Office M C Qs, means computer के रिलेटेड एम सी क्यूज़ हैं और एम एस ऑफिस जो है उस इसी के रिलेटेड एम सी क्यूज़ आते हैं ज़्यादातर पेपर्स के अंदर। कम्पिटिटिव एग्जाम्स हो गए, B P S C, F P S C और भी पेपर्स हैं बैंक्स से रिलेटेड। और स्पेशली अब पेपर होने वाला है Canal Patwari का, उसमें तो फिफ्टी परसेंट जो है एम सी क्यूज़ आने वाले हैं वो Computer से रिलेटेड आने वाले हैं। तो ये बहुत ही important and repeated M C Qs हैं और एम एस ऑफिस से रिलेटेड है। एम एस ऑफिस से का मतलब ये है कि इसमें एम एस ऑफिस में पावर पॉइंट भी आ जाता है और एक्सेल भी आ जाता है और ऑफिस भी आ जाता है, वर्ड जो है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, तो इन और एक्सेस भी आ जाता है। चार कॉम की कंपोनेंट हैं एम एस ऑफिस के, तो वो इसमें कवर होंगे इंशाल्लाह। एक्सेस जो है उसको थोड़ा इग्नोर कर दें क्योंकि उससे रिलेटेड सवाल बहुत ही कम आते हैं। और आगे भी पेपर्स होंगे, कई पेपर्स में जो फिफ्टी परसेंट जो आजकल सिलेबस आ रहा है, आपको पता है कि Computer का ज़माना है, तो इसी से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं। फॉर एग्जांपल किसी पेपर में, जैसे कि अभी मैंने आपको Canal Patwari का बताया होने वाला पेपर, दूसरे पेपर्स में भी एक स्पेशल रेशो होती है कि Computer से रिलेटेड आपने एमसीक्यूज देने होते हैं उसके अंदर। तो काफ़ी पेपर्स में ऐसे भी हो रहा है कि फिफ्टी परसेंट जो है Computer का आता है उसमें। तो पहला जो टारगेट मेरे ख्याल से Computer को करना चाहिए एज़ कम्पेयर टू अदर, कि आपका फिफ्टी परसेंट तो क्लियर हो ना पेपर जब आपको पता है, और फिफ्टी परसेंट जो रिमेनिंग रहता है हंड्रेड में से, उसमें से जीके जनरल नॉलेज जो है क्वेश्चन आते हैं, साइंस से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, करंट अफेयर्स के क्वेश्चन आ जाते हैं। लेकिन आपका एक सब्जेक्ट करने से, Computer वाले एमसीक्यूज उठाने से आपका फिफ्टी परसेंट तकरीबन जो पेपर वो आसान तरीके से हल हो सकता है। चलें गाइस स्टार्ट करते हैं। First is to delete the selected text paper press, कि सिलेक्ट कर लिया हमने टेक्स्ट और उसको हम डिलीट करना है, तो हम क्या दबाएंगे तो वो डिलीट हो जाएगा। तो ऑप्शन डी डिलीट बटन दबाएंगे तो वो डिलीट हो जाएगा ऑटोमेटिकली। Next is To print a document press, document को प्रिंट करने के लिए क्या प्रेस करें हम, शॉर्टकट कीज पूछ रहे हैं बेसिकली। कर्ट पी प्रेस करेंगे, पी फॉर प्रिंट, तो प्रिंट हो जाएगा। Next is the to see the document before the print out taken, कि आपने अगर डॉक्यूमेंट को प्रिंट करना है, ठीक है, तो वो पूछ रहा है कि कि किस फॉर्म में प्रिंट, एक प्रीव्यू होता है उसका ना, जैसे हम प्रिंट का बटन दबाते हैं ना, तो प्रिंट लेने से पहले हम देख लेते हैं हाँ भाई हमारे एक्सेल है, वर्ड है, तो कितना एक पेज का वो आया और कितना उसकी लेंथ और कितने वो पोर्ट्रेट में वो लैंडस्केप में है, तो उसको पहले देखते हैं हम कि आया कि जो हम प्रिंट लेना चाह रहे हैं वो भी चीज़ प्रिंट में आ रही है और किस तरह से आ रही है, तो उसे हम कैसे देखेंगे उससे पहले, तो हम उसको देखेंगे प्रिंट व्यू के ज़रिए। Option C is correct. Next is to save a document for the first time, option is used. से आपने डॉक्यूमेंट सेव करना है तो फर्स्ट टाइम उसको क्या ऑप्शन जो है वो यूज़ होगा, तो सेव एज यूज़ होगा। फिर सेव एज करेंगे आप तो वो वहाँ जाके फाइल सेव हो जाएगी एक बार, ठीक है। उसके बाद जो आप सेव करेंगे, कर्ट एस से भी सेव का एक शॉर्टकट कीज बता रहा हूँ मैं आपको, कर्ट एस से सेव करेंगे तो वो वहीं डॉक्यूमेंट्स दोबारा दोबारा सेव होती रहेगी, दोबारा आपको फाइल बनाने की जरूरत पड़ेगी। लेकिन फर्स्ट टाइम आपको सेव एज करके फाइल वहाँ बनाकर उसका नाम रखना पड़ेगा। फर्दर आप उसी डॉक्यूमेंट में कुछ एडिट करते हैं, मजीद आप टाइपिंग करते जा रहे हैं, अक्सर होता है काम करता जाता है बंदा, तो कर्ट एस साथ साथ प्रेस करते रहेंगे तो वो आपका जो डॉक्यूमेंट है वो सेव हो जाएगा, वो सेव होता रहेगा वहीं। और क्या कहते हैं, जैसे लोड शेडिंग है हो जाती है या सिस्टम बंद हो जाता है या कुछ भी ऐसा हो जाता है कि सिस्टम बंद हो गया या आप उठ के चले गए हो, तो तो कर्ट एस दबाओगे तो आपका जो डाटा होगा वो ज़ाया नहीं होगा, जो आपने कर रखी होगी वर्किंग वो ज़ाया नहीं होगी उससे। Fifth is portrait and landscape are, portrait और लैंडस्केप क्या है, तो option C is correct, page orientation है। ये पेज ओरिएंटेशन मतलब ओरिएंट पेज किस फॉर्म में निकलेगा, अभी आपको मैंने बताया पोर्ट्रेट और landscape. Sixth is which key is used to delete characters to the left of the cursor. कौन सी की यूज की जाती है कि जो लेफ्ट साइड पे कैरेक्टर्स हों उनको डिलीट करने के लिए, बैक स्पेस की जो की है वो यूज की जाती है। Seventh is which key is used to delete characters to the right of the cursor. अब कर्सर जो है उसका हमने लेफ्ट साइड पहले देख रहे थे, अब राइट साइड के अगर हमने कैरेक्टर डिलीट करना हो तो हम फिर कौन सा बटन दबाएंगे, फिर डिलीट का बटन दबाएंगे तो ऑटोमेटिकली जो राइट साइड के जो कैरेक्टर हैं वो डिलीट कर देगा।
Eighth is Microsoft is dash software. Microsoft जो है वो डैश सॉफ्टवेयर है, वो बेसिकली एक एप्लीकेशन है। Option A is correct. Next is which is not in M S Word. M S Word में क्या नहीं है, मतलब इन ऑप्शन में से वो ऑप्शन हमने उठाने हैं जो एम एस ऑफ वर्ड में नहीं है। और option D is correct, magic tool नहीं है। Tenth is dash can not be use to work in M S Office. In option में देखा जाना है हमने कि भाई क्या चीज़ जो है एम एस ऑफिस में यूज़ नहीं होती। जॉयस्टिक बेसिकली गेम के लिए यूज़ होती है, तो एम एस ऑफिस में गेम का क्या काम, तो वो यूज़ नहीं होती एम एस ऑफिस में। Eleventh is which is not an edition of M S Word. M S Word का क्या एडिशन नहीं है, मतलब काफ़ी सारा एडिशन आया था ना, two thousand ten, two thousand seven, two thousand three, अब टू थाउजेंड सिक्सटीन, ठीक है। तो M S Word ten twenty ये नहीं आया, आपको देखने से पता लग रहा है कि ये आउट ऑफ लिस्ट है। Next is what is the blank space outside the print printing area on a page. कि ब्लैंक स्पेस जो होती है प्रिंटिंग के आउटसाइड उसे क्या कहते हैं पेज पर, इसे मार्जिन कहेंगे, जैसे कि option D is correct. Next is which is the which of the following is an example of page orientation. अब इन दिए हुए ऑप्शन में से पेज ओरिएंटेशन की कौन सी एग्जांपल है? अभी हमने पीछे ही पढ़ा था कि लैंडस्केप और और पोर्ट्रेट को क्या कहते हैं, हमने पढ़ा ऑप्शन में था पेज ओरिएंटेशन कहते हैं। पेज ओरिएंटेशन वही घुमा फिरा के सवाल कर रहे हैं आपसे। Option B is correct, landscape कहते हैं। Fourteen is formatting is performed on, formatting perform की जाती है डैश पे, तो option C is correct. Text में भी ओरिएंटेशन फॉर्मेटिंग परफॉर्म की जाती है, टेबल में भी फॉर्मेटिंग परफॉर्म की जाती है। Fifteenth is which of the following software is used to making resume. Resume कहते हैं सी वी को, तो कौन सा जो है सॉफ्टवेयर यूज किया जाता है रिज्यूमे बनाने के लिए? Always option A is correct, M S Word. Excel में तो आपको पता है सेल्स और शीट्स होती हैं उसमें, तो वो तो ज़्यादातर ऐसा होता है कि कोई मैथमेटिकल है, कैलकुलेशंस टाइप चीज़ें हैं, वो उस पर होती हैं एक्सेल के ऊपर, जिसमें एम एस ऑफ वर्ड पर बनती हैं। Sixteen is press dash to open the help window in M S Excel. क्या हम प्रेस करें, कौन सा बटन प्रेस करें कि हेल्प विंडो ओपन हो जाए एक्सेल के अंदर?
Option one is correct. F one press करेंगे तो ऑटोमेटिकली हेल्प विंडो ओपन कर देगा। Next is the name of the Word document displays in. अब वर्ड डॉक्यूमेंट का जो नेम है वो कहाँ डिस्प्ले होता है? मतलब एक हम वर्ड के डॉक्यूमेंट के ऊपर काम कर रहे हैं तो उसका नेम जो हमने वर्ड के ऊपर लिखा हुआ है अपनी फाइल का, वो कहाँ शो होता है? Option B is correct, title bar में यूज होता है। सबसे टॉप ऑफ the list होता है टाइटल बार, कि टाइटल में यूज होता बता रहा होता है हमें कि भाई क्या नेम है हमारी फाइल का। Next is dash is not a part of M S Word document. इन दिए गए ऑप्शन में से कौन सा हिस्सा नहीं है एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट का? Start menu button, option A is correct, वो ये हिस्सा नहीं है वर्ड डॉक्यूमेंट का। Each line represents how many letters in word star. Sixty five में वर्ड स्टार लाइन होता है। Next is select all the text in M S Word document by. अब सारे जो टेक्स्ट जितना भी हमने लिखा हुआ है या पहले से किसी ने लिखा हुआ है, हमने डॉक्यूमेंट ओपन किया, टेक्स्ट है तो थोड़ा है ज़्यादा है वो अलग बात है, जितना भी लिखा हुआ है हमने सारा ही उसको हमने सेलेक्ट करना है। तो वो option one is correct, curt A, A is for all, curt A press करेंगे तो सारा वो सिलेक्ट कर लेगा जितना भी हो। Next is which bar shows the current position as far the text goes. अच्छा, कौन सा बार जो है करंट पोजीशन बताता है टेक्स्ट किस तरफ जा रहा है, उस बार को हम क्या कहते हैं? ऑप्शन ए है title bar, option D is correct, status bar कहते हैं उसे। Next is M S Word is software of. M S Word जो है सॉफ्टवेयर किसका है ये? Option four is correct, Microsoft. जैसे हम कहते हैं इसे Microsoft, M S Microsoft Word. Next is which is the word processing software. अब वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर कौन सा है इनमें से? एवास्ट नहीं है, तो एवास्ट तो आपको पता है वो एंटीवायरस है। गूगल क्रोम नहीं है, मोजिला फायरफॉक्स नहीं है, तो M S Word two thousand seven processing software है। Next is the valid format of M S Word is. अब वैलिड एक हर एक फाइल का एक फॉर्मेट होता है, तो वैलिड फॉर्मेट कौन सा है वर्ड डॉक्यूमेंट का? वो D O C, D O C means document, आप इसको इस तरह याद कर लीजिएगा। Option two is correct.
Next is Word program is used in M S Word to check the spelling. हमने टाइप कर दिया, अब चेक चेक करना है स्पेलिंग, कोई स्पेलिंग मिस्टेक तो नहीं है, या हमने जो टाइप किया है अभी उस उसमें कोई स्पेलिंग मिस्टेक तो नहीं है। तो किस तरह उसको क्या कहेंगे, स्पेलिंग एंड ग्रामर। आपको ये ऑप्शन से ही आपको बता रहा है कि ये आंसर है, Option D is correct. Next is to show the font dialog box press. Font dialog box को आ, देखना हो तो क्या प्रेस करेंगे हम? शॉर्टकट की क्या है? कर D. Next is a word get selected by clicking it. A word is, एक वर्ड को हमने हमने सेलेक्ट करना है, यानी कि एक वर्ड है, जैसे कि ट्वाइस एक वर्ड है, हमने इसको सेलेक्ट करना है, तो हम क्या करेंगे इसके लिए? तो उसको कर्सर को ऊपर ला के, जैसे ट्वाइस के ऊपर मैं लेके आया हूँ कर्सर को, तो हम इसके ऊपर क्या करेंगे कि सिलेक्ट हो जाए। ये हम दो दफ़ा क्लिक करेंगे ना, कर्सर के ऊपर ला के दो दफ़ा बटन दबाएंगे, अगर माउस है तो माउस का माउस का लेफ्ट क्लिक दबाएंगे तो वो सिलेक्ट कर लेगा एक वर्ड को। एडिशनल इन्फॉर्मेशन है, अगर आपने पूरी लाइन को सिलेक्ट करना है, सारी लाइन को, पूरी लाइन को सिलेक्ट करना है, तो वो आप अगर तीन दफ़ा क्लिक करेंगे तो पूरी लाइन सेलेक्ट कर लेगा, दो दफ़ा क्लिक करेंगे ट्वाइस इसमें ऑप्शन है, वो एक वर्ड सेलेक्ट करेगा। फिर next is which option is not available in Microsoft Office button. तो कौन सा जो है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में बटन में जो ऑप्शन अवेलेबल नहीं है बोल्ड का। Next is center the selected text, the shortcut is, अब सिलेक्ट कर लिया टेक्स्ट को, ठीक है, उसको हमने सेंटर में लेके आना है अपना, तो फिर हम कौन से शॉर्टकट दबाएंगे, वो कर्ट ई दबाएंगे, ऑप्शन टू is correct, तो ऑटोमेटिकली सेंटर में आ जाएगा। Next is a major step before taking print out of the document is, तो कहता है कि हमने जब प्रिंट लेना हो किसी डॉक्यूमेंट का तो सबसे मेजर स्टेप कौन सा होता है उसमें? I think option C is correct, to save the document. पहले तो हम सेव करते हैं डॉक्यूमेंट को, और to set paper setting, paper setting को सेट कर लेते हैं, यानी कि प्रिंट व्यू में जाकर फिर देखते हैं, ये इन्हीं दो में आ रहा है बेसिकली ना, इसका जो ऑप्शन डी है बेसिकली वो सी में ही आ रहा है। सेव करेंगे, पेपर सेटिंग को देखेंगे तो वो ऑटोमेटिकली प्रिंट व्यू में आ जाएगा।
Next is which term is not related with font. Font से रिलेटेड कौन सी जो इनमें ऑप्शंस हैं वो रिलेटेड ही नहीं करते। Option A is correct I think, font grammar relate नहीं करती। Next is what is smallest width of a column. अब कॉलम की स्मॉलेस्ट विड्थ कितनी होती है, सबसे छोटे से छोटी विड्थ कितनी होती है? That is point five. Option C is correct. You can keep your personal files folders in my documents में रख सकते हैं, my text my folder तो होता ही नहीं। Using print preview is useful when you want to. Option D is correct I think, कि आप प्रीव्यू जाते ही इसलिए हैं कि डॉक्यूमेंट को देखने के लिए कि डॉक्यूमेंट प्रिंट होने के बाद किस फॉर्म में हमारे पास आएगा या कैसा लगेगा, उसका व्यू कैसा होगा जब हमारे पास आएगा। Next is what is the intersection of a column and a row on a worksheet called. Intersection क्या कहलाता है कॉलम और रो का वर्कशीट पर? सेल। जो एक्सेल की बात थी बेसिकली, ये एक्सेल के ऊपर एक्सेल की जो वर्कशीट होती है उसमें बने हुए ही सेल्स होते हैं सारे, सेल्स ही कहते हैं जो ब्लॉक्स वहाँ बने हुए होते हैं ना। Next is to insert a new slide in the current presentation we can use. कि एक प्रेजेंट अभी बेसिकली उसका पावर पॉइंट का क्वेश्चन है ये कि करंट प्रेजेंटेशन को अब न्यू स्लाइड हम कैसे इंसर्ट करेंगे उसमें से। Option A is correct, cut N दबाएंगे, प्रेस करेंगे, ऑप्शन ए is correct, तो वो नई स्लाइड इंसर्ट हो जाएगी उसमें। Next is we can enter and edit the text efficiently using. कि कोई भी टेक्स्ट हमने एडिट करनी है कोई टेक्स्ट को तो एफिशिएंटली कैसे करेंगे, किस तरह हो सकती है कि वो जल्दी हो जाए ज़रा। तो ऑप्शन ए है टाइपराइटर, बी है स्प्रेडशीट, सी है desktop publishing program and none of none of these. Which option is correct? I think None of these यही है ऑप्शन, क्योंकि ना टाइपराइटर है ना स्प्रेडशीट, डेस्कटॉप पब्लिशिंग फॉर्म तो हो नहीं सकता। Option D is correct. Why are headers and footers used in the document? अब हेडर्स और फुटर्स क्यों यूज किए जाते हैं डॉक्यूमेंट में? हेडर्स और फुटर्स का मैं आपको बताया दूं कि हेडर्स जैसे एक वर्ड की फाइल ओपन करो ना, सबसे टॉप ऑफ the जो यानी कि हम टाइपिंग जहाँ स्टार्ट करते हैं उससे थोड़ी सी ऊपर जगह छुटी हुई होती है, तो उसको हम हेड कहते हैं। और जब हम टाइपिंग कर रहे जा रहे होते हैं वो नेक्स्ट पेज पे चला जाता है टाइप करते करते, जो पेज से नीचे जो जगह छोड़ता है उसे हम छुटी होती है जितनी, वो फुटर कहते हैं। अगर हम उस पर डबल क्लिक करेंगे हेडर पे या फुटर पर तो फिर वहाँ टाइप कर सकते हैं, अदरवाइज हम टाइप नहीं कर सकते वहाँ पर। ठीक, पूछा हेडर और फुटर हम यूज क्यों करते हैं? Option D is correct, to allow page headers and footers to appear on document when it is printed. इसलिए यूज करेंगे, जाहिर सी बात है कि पेज के ऊपर हम हेडर और फुटर कुछ वहाँ लिखेंगे, टाइप करेंगे तो वो प्रिंट में आए, ताकि जगह जो है प्रिंट की वो पेज की इस्तेमाल कर सकें, वरना वो उस पर लिख नहीं सकते अगर हम उसको डबल क्लिक ना करें उसके ऊपर, वो जगह ऐसे ही रह जाती है। Next is the primary purpose of software is to turn data into. जो बेसिकली पर्पस होता है सॉफ्टवेयर का वो क्या होता है? डाटा को इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करना। डाटा और इंफॉर्मेशन में बेसिकली ये फ़र्क होता है, फ़र्क भी बताता चलूँ आपको मैं, कि डाटा होता है स्कैटर्ड, उसको हम रीड नहीं कर सकते, मतलब स्कैटर्ड फैला हुआ होता है बेसिकली। इंफॉर्मेशन किसे कहते हैं? वो जब एक डाटा जो है उसको कंसाइज कर लिया जाए, उसको एक ऑर्डर में लेके आया जाए कि वो उससे कोई पढ़ दे सके उसे और उससे कोई इंफॉर्मेशन गेट कर सके, तो हम उसे इंफॉर्मेशन कहते हैं। ये फ़र्क होता है डाटा का और इंफॉर्मेशन का। Editing a document that has been created means, अगर एक डॉक्यूमेंट को एडिट करना है हमने तो किस लिए एडिट करेंगे उसे? ज़्यादातर करेक्शन होगी उसमें, कोई गलती हमने देखी होगी तो correcting it. What is the file extension of M S Word two thousand three document? File extension क्या आई थी टू थाउजेंड थ्री के डॉक्यूमेंट में?
Option B is correct, dog. Next is in Excel the contents of the active cell are displayed in the. Excel के अंदर एक्टिव सेल जिसमें हम काम कर रहे होते हैं डिस्प्लेड होते हैं कंटेंट, जहाँ डिस्प्ले होते हैं उसको हम क्या कहते हैं? हमारे पास मेन्यू बार होता है, फार्मूला बार होता है, टास्क बार होता है, और तो उसे हम फार्मूला बार कहते हैं बेसिकली। मैं आपको पता है एक्सेल तो मशहूर है फार्मूला, कामयाबी फार्मूले की वजह से है। तो फार्मूला किसी भी सेल जो है ना एक्टिव, उस पर हम क्लिक करेंगे तो मतलब सिलेक्ट करेंगे इसको यूँ करके क्लिक करके, तो हमें ना वो बताएगा और फार्मूला बार ना कि इसमें सेल में कौन सा फार्मूला लगा रखा है आपने। Next is computer language used on the internet is. अब Computer लैंग्वेज को हम क्या कहते हैं जो इंटरनेट पे यूज होती है? Option A is correct, Java. Next is slides में कंटेन, स्लाइड्स में होती हैं टेक्स्ट होता है, ग्राफिक्स होती हैं, साउंड होता है, मूवीज भी होती हैं, ये सारी चीज़ें होती हैं। Option D is correct. Next is what is an Excel. Excel है क्या? स्प्रेडशीट है, ग्राफिक प्रोग्राम है, प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर है। प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर आपको पता है वो पावर पॉइंट होता है। एक्सेल में स्प्रेडशीट होती है। Option A is correct. Next is the operation of combining two cells into a single cell in Excel is referred to as. के डिफरेंट सेल्स हैं, बेसिकली टू की बात कर रहा है तो हम भी टू की बात कर लेते हैं, टू सेल्स की, उनको कंबाइन करना है हमने, या हम नाम कुछ ऐसा लिख रहे हैं, कुछ ऐसा टाइप कर रहे हैं कि हमें सेल छोटा लग पड़ रहा है, तो एक ऑप्शन इसका ये भी होता है कि हम दो सेल्स को पकड़ के मर्ज कर दें तो वो उसकी लेंथ लंबी हो जाएगी, तो सारा कुछ लिख लिख लिया जाएगा अपने मुताबिक, हम ढाल लेंगे, मतलब जो चीज़ चाहिए हमें अटेन कर लेंगे उसे हम। तो इसे हम क्या कहेंगे? Refer to as, option C is correct, merge cells. Next is what is the minimum number of rows and columns that a word table can have. कम से कम नंबर कितने होते हैं रोज और कॉलम्स के एक टेबल के अंदर, कितने कम नंबर हो सकते हैं? Option B is correct, one row and one column. अगर इसका भी इससे भी हम रिडक्शन की तरफ जाएंगे तो जीरो हो जाएगा वो, जो कि हो ही नहीं सकता।
Which of the following section does not exist in a slide layout? अब इन दी गए ऑप्शन में से कौन सा एग्जिस्ट नहीं करता स्लाइड लेआउट में ऑप्शन एनिमेशंस का? Definitely option A is correct. To start Microsoft PowerPoint application, PowerPoint की को ओपन करने के लिए एक तो हमें क्या करना पड़ेगा? क्लिक स्टार्ट, ठीक है, क्लिक स्टार्ट, स्टार्ट पे क्लिक करके रन then को पावर पॉइंट के ऊपर प्रेस करेंगे, वो जाके चल पड़ेगा program. Option C is correct. Next is you click at B to make the text bold. किसी भी टेक्स्ट को पकड़ के आप उसको सिलेक्ट करके उसको कर्ट बी दबाएंगे तो बोल्ड हो जाएगा वो। This was last M C Q. Fifty remaining है, इंशाल्लाह नेक्स्ट कमिंग में, इंशाल्लाह कमिंग सून में आपको बना दूंगा वो वीडियो, वो भी नहायत ही इंपॉर्टेंट है, उसको भी देखना ना भूलिएगा। करंटली फिफ्टी तक हैं, आप इसी की तैयारी करें, देखें इसे। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। लाने के बाद।